हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप? देखो मैं आपको लेकर आ गया हूं अपने नए घर के अंदर। अब आप सोच रहे होंगे कि भला मैं ये कौन से घर में हूं। अरे दोस्तों ये है मेरा नया घर और देखो ये रहा मेरे घर में किचन, फ्रिज, है ना ये एकदम मस्त घर। तो चलो अब जल्दी से मैं आपको थोड़ा बाहर का नजारा दिखाता हूँ। ये देखो गाइस, हम लोग तो आ गए हैं हमारे नए यूनिवर्स में और यहाँ पर तो अपने Rope hero की बिल्कुल अलग ही दुनिया है। ओ बल्ले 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 दोस्तों, मैं यहाँ पर तो आ गया और मुझे लगता है कि हमारे प्यारे टिप्सन दादा भी इसी यूनिवर्स में आ गए होंगे। और देखो फ्रेंड्स, जैसे हमारे पुराने Rope Hero Vice Town में ब्लू सर्कल बना होता था, वैसा ही सर्कल यहाँ पर भी बना है। तो आओ इसमें चलते हैं। तो चलो हम लोग जल्दी से अपने टिप्सन दादा से मिलने चलते हैं। मगर देखो यहाँ पर तो कुछ लोग फाइट कर रहे हैं। अरे लड़ाई लड़ाई माफ करो और कुत्ते की पूपू साफ करो। और देखो गाइस, यहाँ पर तो हमारे टिप्सन दादा खड़े हैं।
ओए छछूंदरो, मेरी गाड़ी को क्यों तोड़ रही हो? कोई लोगों को भगाओ, इनसे मेरी गाड़ी को बचाओ।
अरे गाइस देखो ये हमारे टिप्सन दादा खड़े हैं, मगर ये कुछ बदले बदले लग रहे हैं। अरे टिप्सन दादा कैसे हो?
ओहो, तुम कौन हो?
टिप्सन दादा मैं हूँ Rope hero.
ओहो, लेकिन तुमको मेरा नाम कैसे पता?
टिप्सन दादा आप भूल गए क्या? आप मेरे पुराने वाले दोस्त हो और हम दोनों मिलकर अपने पुरानी वाली Rope Hero Vice Town में मौज मस्ती करते थे। और दोस्तों मुझे लगता है ये इस नए वाले Parallel universe की वजह से मुझे नहीं जानते। तो मुझे सबसे पहले टिप्सन दादा के साथ अपनी दोस्ती को बढ़ाना होगा। अरे टिप्सन दादा, हम दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं और आपका हेयर स्टाइल तो क्या मस्त लग रहा है। और दोस्तों जरा टिप्सन दादा की लुक तो देखो, क्या कातिल लुक है। वाह भाई वाह, टिप्सन दादा आप तो बिल्कुल बदल गए हो। गाइस टिप्सन दादा की इस नए धमाकेदार लुक के लिए एक लाइक तो बनता है। और आप जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखो ओपी टिप्सन दादा।
Rope hero, अगर तुम मेरे दोस्त हो तो मेरी मदद करो, ये गुंडे लोग मेरी कार को आकर तोड़ रहे हैं।
अच्छा टिप्सन दादा आप टेंशन मत लो, मैं अभी जाकर इन कार तोड़ने वाले गुंडों को ही तोड़ देता हूँ।
हाँ हाँ देखो आज तो टिप्सन दादा की यह नया मुर्गा फंस गया। चलो जल्दी से नीले पकौड़े को भी मारेंगे।
मुझे मारोगे बच्चों, तुम जिस स्कूल के स्टूडेंट हो मैं उस स्कूल में प्रिंसिपल रह चुका हूँ। देखो दोस्तों, ये तो बहुत ही उछलने वाले बंदर आए हैं, तो इनकी बहुत ही अच्छे से पिटाई करनी होगी। हा हा हा, देखो tipson dada, मैंने इन गुंडों को ठिकाने लगा दिया। अब आपकी कार बिल्कुल सेफ है।
अरे वाह Rope hero, तुम तो बहुत ही पावरफुल हो।
वाओ दोस्तों, हम लोगों को तो tipson dada की मदद करने के लिए इनाम भी मिल गया। वाओ tipson dada, आप तो बहुत ही अमीर हो गए हो। Tipson dada you are so cute.
अरे ये सब तो ठीक है Rope hero, लेकिन मुझे अभी भी याद नहीं आ रहा कि मैं तुम्हें कैसे जानता हूँ।
Tipson dada, अपने दिमाग पर थोड़ा जोर डालो। ये नया यूनिवर्स है ना, शायद इसलिए आपको थोड़ा ज्यादा टाइम लग सकता है याददाश्त वापस आने में। तो दोस्तों, जब तक tipson dada को हमारी पुरानी वाली दोस्ती की याद आती है, तब तक मैं आप लोगों को ये नया वाला वाइस टाउन दिखा कर लाता हूँ। दोस्तों, ये Rope Hero Vice Town नहीं, ये है Rope Hero mafia city. दोस्तों, अपने tipson dada तो पहले के मुकाबले अब बहुत ही ज्यादा कूल हो गए हैं और इन्होंने अपना घर भी बिल्कुल बदल लिया है। पहले तो ये एक छोटे से झोपड़े जैसे घर में रहते थे, लेकिन अब तो इस Parallel universe में इनके पास एक बहुत ही बड़ा बंगला है। तो चलो हम थोड़ा इस सिटी को घूमने चलते हैं। अरे बाबा, वाओ दोस्तों, आप ये वाली नई कार तो देखो, एकदम गोल्डन कार, क्या मस्त लग रही है। चलो अब जल्दी से इस कार को थोड़ा टॉप स्पीड में चला कर देखते हैं कि ये हवा से कैसे बातें करती है। अरे मगर एक सेकंड, ये कौन सी जगह है दोस्तों? ये तो बड़ी अनोखी सी जगह है। तो चलो जल्दी से इसके नजदीक जाकर देखते हैं। मुझे तो लगता है कि हमें यहाँ पर कुछ स्पेशल मिलेगा दोस्तों। ये दिखने में तो थोड़ा थोड़ा आर्मी बेस जैसा है। अरे हाँ, ये तो आर्मी बेस ही है रे बीड़ो। देखो ये रहा यहाँ का पावरफुल मिलिट्री टैंक। तो इसको छोड़ो और हम लोग जल्दी से अपनी गोल्डन कार को लेकर थोड़ा आगे चलते हैं और देखते हैं कि इस मिलिट्री बेस में और क्या-क्या है। दोस्तों, यहाँ पर तो हमें इतने सारे टेंट दिख रहे हैं जो कि स्पेशल मिलिट्री वालों के लिए ही बनाए गए हैं। और देखो दोस्तों, ये रहा इस नए माफिया सिटी का हेलीकॉप्टर। तो मैं अपनी इस गोल्डन कार को यहीं पर छोड़ देता हूं और हम लोग फटाफट चलते हैं हेलीकॉप्टर में, क्योंकि इस हेलीकॉप्टर से पूरी नई सिटी को देखना बहुत ही ज्यादा आसान होगा। चलो चलो जल्दी से हेलीकॉप्टर में गुलू गुलू करने चलते हैं। अरे मुझे मत मारो आर्मी वालों, मैं जा रहा हूँ। दोस्तों ये शहर तो बहुत ही बड़ा है, चलो इसको मैप में देखते हैं। वाओ गाइस, हमारा पिछले वाला Rope Hero Vice Town तो बहुत ही छोटा सा था, लेकिन ये वाला Rope Hero mafia city तो बहुत ही बड़ा है।
और इसको घूमने में तो बहुत ही मजा भी आएगा। तो गाइस अगर आप चाहते हो कि मैं आपको ये पूरा सिटी घुमाऊं तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। और उस तरफ क्या है, चलो जल्दी से इस सीक्रेट आइलैंड पर जाकर देखते हैं कि यहाँ हमें क्या मिलेगा। दोस्तों यहाँ पर तो कोई बहुत ही बड़ा स्टैचू बना हुआ है, मुझे तो लगता है कि ये Rope hero का स्टैचू है। वाह दोस्तों ये तो बहुत ही बड़ा है, ये दिखने में जितना बड़ा है असली में उससे भी ज्यादा बड़ा है। तो हम ऐसा करते हैं, जल्दी से इसी स्टैचू के ऊपर उतर जाते हैं। वाओ गाइस हम यहाँ पर तो आ गए। अब मैं इस स्टैचू पर थोड़ा और ऊपर चढ़ जाता हूँ। देखो गाइस यहाँ से व्यू तो कितना मस्त आ रहा है, मगर ये क्या है? अरे वाओ गेमर्स, इस इतने ऊंचे जंपर से जंप लगाकर तो एकदम मजा ही आ गया। और इतनी ज्यादा ऊंचाई से तो ये पूरा नए वाला सिटी दिख जाता है और ये सिटी तो एक नंबर का ओपी है। तो चलो जल्दी से हम अपने हेलीकॉप्टर में बैठकर उड़ जाते हैं और इस पूरे नए सिटी को घूमने चलते हैं। तो चलो भाई जल्दी जल्दी से हम अपने हेलीकॉप्टर को लेकर चलते हैं। दोस्तों देखो ये क्या है, यहाँ तो इतने बड़े बड़े झूले लगे हुए हैं, मगर मुझे तो लगता है कि यहाँ पर बहुत ही अच्छा मेला लगा हुआ है। ये तो क्या मस्त रोलर कोस्टर राइड है रे बाबा। और यहाँ तो देखो कितना बड़ा जाइंट व्हील वाला झूला भी है। दोस्तों मुझे तो झूले बहुत पसंद है, क्या आपको भी झूले पसंद है? तो जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ। चलो चलो दोस्तों अब हम यहाँ से थोड़ा और आगे चलते हैं। और देखो गाइस यहाँ पर तो इतनी बड़ी आइसक्रीम की फैक्ट्री है। दोस्तों इस नए माफिया सिटी में घूमकर तो हम बहुत थक गए। चलो अब जाकर थोड़ी ठंडी ठंडी आइसक्रीम खाते हैं। देखो यहाँ से तो आइसक्रीम बाहर भी टपक रही है, लगता है इन लोगों को ठीक से आइसक्रीम रखना भी नहीं आता। भला मेरे जैसे भूखड़ लोगों के होते हुए आइसक्रीम को ऐसे छोड़ना गलत बात है। और देखो ये कैसा मिशन है, चलो जल्दी से इसको स्टार्ट करके देखते हैं। अरे बाबा, ए, यहाँ पर तो गुंडे आ गए।
अरे Rope hero हमारे इलाके में फंस गए हो, अब तो हम तुमको नहीं छोड़ेंगे।
मुझे कैसे नहीं छोड़ोगे, पहले पकड़ तो लो तभी तो छोड़ोगे ना नूबड़े, तुमको तो मारना भी नहीं आता। दोस्तों आप इन गुंडों की हरकतें देख रहे हो, मेरे यहाँ आते ही मुझ पर हमला करने लग गए, लेकिन इनको नहीं पता कि मैं इन सब का बाप हूँ। बोले तो पापा जी, हा हा हा। देखो दोस्तों हमारा ये वाला मिशन तो पूरा हो गया। तो चलो अब हम यहाँ से थोड़ा और आगे घूमने चलते हैं और देखते हैं यहाँ पर क्या क्या अनोखा है।
और मुझे तो मेरी आंखों पर भरोसा ही नहीं हो रहा दोस्तों। ये देखो, ये सामने क्या है? ये तो इस माफिया सिटी का कैसीनो है और ये तो हमारे बिल्कुल पिछले वाले Rope Hero Vice Town जैसा ही कैसीनो है। इसने तो पुरानी यादों को ताजा कर दिया। तो दोस्तों आप जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताओ कि आपको क्या लगता है कि ये नए वाला Rope Hero mafia city best है या फिर पुराने वाला Rope Hero Vice Town. वो देखो गाइस, इस वाले बिल्डिंग के बाहर तो कितना प्यारा इंडिया का फ्लैग बना हुआ है, एक नंबर ओपी। तो चलो अब हम यहाँ कुछ और ढूंढते हैं। वो सामने तो कितना बड़े वाला लाइट हाउस है और ये तो मुझे कुछ अनोखा भी लग रहा है। तो चलो हम जल्दी से इस वाले लाइट हाउस के नजदीक जाकर देखते हैं। वाओ गाइस, नए वाले माफिया सिटी में तो कितना प्यारा पार्क भी बना हुआ है, लेकिन ये वाला लाइट हाउस कुछ ज्यादा स्पेशल तो नहीं लग रहा, मगर हम फिर भी इसके ऊपर चढ़कर देखते हैं कि ऊपर से कैसा नजारा दिखेगा। और ये लो, हम तो ठुमकते ठुमकते इस लाइट हाउस के ऊपर भी पहुंचने वाले हैं। और लोग गाइस, हम तो पहुंच गए। यहाँ पर ऊपर से तो हमारा ये नया वाइस टाउन बिल्कुल ही कूल लगता है दोस्तों। और ये इस तरफ क्या है? मुझे तो लगता है कि ये बहुत बड़ी शिप है। चलो जल्दी से अपनी रोप फेंकती है और इस शिप के ऊपर जाकर देखती है कि वहां पर क्या अनोखा है। दोस्तों ये नया शहर तो मुझे बहुत ही कूल लग रहा है, आपको क्या लगता है? चलो अब हम भी जल्दी से इस शिप पे जाकर थोड़े मजे करते हैं। वाओ दोस्तों, इस शिप पर तो बहुत ही सारा माल है और ये तो हमारे पुराने वाइस टाउन वाली शिप से भी बहुत ही ज्यादा बड़ी है। और वो देखो दोस्तों, हवा में क्या लटक रहा है। चलो जल्दी से थोड़ा नजदीक जाकर देखते हैं। ओहो हो, यहाँ तो एक ही रस्सी से छह छह कंटेनर हवा में लटक रहे हैं। ऐसे अनोखे काम तो हमारे नए माफिया सिटी वाले लोग ही कर सकते हैं रे बाबा। तो चलो गाइस, अभी हम नीचे जाकर देखते हैं कि यहाँ पर और क्या क्या है। दोस्तों मुझे तो लगता है हम यहाँ के शिपयार्ड वाले एरिया में आ गए हैं। तो चलो छोड़ो इसको और हम लोग जल्दी से यहाँ पर खड़ी एक गाड़ी उठाकर अपने इस नए माफिया सिटी में और आगे घूमने चलते हैं। वाओ दोस्तों, इस कार को चलाने में तो बहुत ही मजे आ रहे हैं, क्योंकि इस Rope Hero माफिया सिटी में तो बहुत ठंडी ठंडी हवा चल रही है। वाह भाई वाह। तो दोस्तों आप जल्दी से अपने बाकी दोस्तों को भी ये वाली वीडियो SHARE करके उन सबको बता दो कि अब हमारे प्यारे Rope Hero और Tipson dada नई दुनिया में आ गए हैं। लेकिन हमारे Tipson dada को कुछ याद आया कि नहीं?
ये हम अगली वीडियो में पता लगाएंगे। तो ओके फ्रेंड्स, हम आज की वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं और आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में। तो okay guys, tata bye bye और जय हिंद जय भारत, लव you सभी को।